हेलो सभी दोस्तों को नमस्कार, मैं PRAMOD KUMAR आज फिर आप लोगों के साथ uttar pradesh pcs, upsc, tet, super tet, RO, ARO, uttar pradesh के जितने भी सरकारी एग्ज़ाम या प्राइवेट एग्ज़ाम, जो भी एग्ज़ाम होते हैं उनमें जो भी current affairs पूछे जाने की संभावना रहती है वो 10 महत्वपूर्ण प्रश्न हम डिस्कस करने जा रहे हैं जो आने वाली परीक्षाओं के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो इन्हें बहुत ही ध्यान से पढ़ें जिससे कि इनका बार-बार रिवीजन करते रहें, जिससे कि हमेशा ये आपको याद रहें और परीक्षा में अच्छे अंक आप लोग हासिल कर सकें। तो इनको जो है important, वेरी important और most important, single star, double star और ट्रिपल स्टार, जिस हिसाब के प्रश्न हैं उसी हिसाब से इनको स्टार दिए गए हैं। तो उसी हिसाब से आप अनुमान लगा सकते हैं कि इनकी परीक्षाओं में पूछे जाने की संभावना कितनी ज़्यादा है। तो जो ये प्रश्न है एक एक टॉपिक के रूप में आप इन्हें समझिए, इनसे संबंधित विषय आप लोग पढ़ सकते हैं जिससे कि परीक्षाओं में इसका बहुत अच्छा लाभ मिल सके। तो हम इसी के साथ पहला प्रश्न जिसे कि ट्रिपल स्टार दिया गया है, चौहत्तरवें गणतंत्र दिवस परेड में किस राज्य की झांकी ने पहला पुरस्कार जीता है? तो अभी जो हमारा चौहत्तरवां गणतंत्र दिवस मनाया गया उसमें जो झांकियों का प्रदर्शन रहा उसमें उत्तराखंड की झांकी ने जो है प्रथम स्थान प्राप्त किया है। तो इसलिए ये प्रश्न बहुत ही चर्चा में है, तो इसको थोड़ा ध्यान रखिएगा। इसी प्रकार दूसरा प्रश्न है जिसे कि ट्रिपल स्टार दिया गया, कौन सी राज्य सरकार इथेनॉल उत्पादन के लिए डेनमार्क के साथ साझेदारी करेगी? तो ये जो है अभी इथेनॉल के उत्पादन के लिए uttar pradesh सरकार जो है डेनमार्क से साझेदारी कर रही है, इसलिए ये बहुत ही चर्चा में है। प्रश्न संख्या 3 है, इसे भी ट्रिपल स्टार दिया गया है। देश की पहली hydrogen ट्रेन दिसंबर 2023 तक शुरू होने की संभावना है, ये किस रूट पर चलेगी? ये कालका से शिमला वाले रूट पे चलेगी। तो ये देश की पहली hydrogen ट्रेन होगी। इसी प्रकार प्रश्न संख्या चार है, जिसे कि डबल स्टार दिया गया है। सागर परिक्रमा कार्यक्रम किस मंत्रालय विभाग से संबंधित है? ये जो सागर परिक्रमा कार्यक्रम है, ये मत्स्य विभाग से संबंधित है। ये जो है मछुआरों और जो मछली पालन करने वाले या मछली पर आजीविका के लिए निर्भर रहने वाले तटवर्ती क्षेत्रों के लोगों के लिए ये जो कार्यक्रम चलाया गया है, जो हमारे समुद्र तटीय मछलियों के स्रोत हैं, उनको लगातार इस हिसाब से शिकार किया जाए कि उनके स्रोत हमेशा बने रहें और मछली पालन की जो है प्रक्रिया हमेशा जो सस्टेनेबल गति से सतत रूप से चलती रहे, इसीलिए ये सागर परिक्रमा कार्यक्रम मत्स्य मंत्रालय ने शुरू किया है। प्रश्न संख्या पाँच है, इसे ट्रिपल स्टार दिया गया है। चर्चित वुल्फ 1069b क्या है? तो ये बहुत ही चर्चित रहा है। ये जो है एक्सोप्लैनेट है जो 1069b है, ये बहुत ही चर्चा में रहा है। प्रश्न संख्या छः है, इसे ट्रिपल स्टार दिया गया है। जल जीवन मिशन किस वर्ष शुरू किया गया था? ये हमारे माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने 15 अगस्त 2019 को शुरू किया था जल जीवन मिशन की शुरुआत। इसी प्रकार प्रश्न संख्या सात, इसे भी ट्रिपल स्टार दिया गया है। अनुच्छेद 370 किस राज्य से संबंधित है? तो ये जो अनुच्छेद 370 है, ये जम्मू कश्मीर राज्य से संबंधित है। प्रश्न संख्या आठ है, इसे भी ट्रिपल स्टार दिया गया है। ISRO ने NASA के साथ मिलकर कौन सा मिशन लॉन्च करेगा जो ज्वालामुखी विस्फोट, भूकंप, भूस्खलन, प्राकृतिक आपदाओं की चेतावनी देगा? तो ये जो है सरकार जो अपने ISRO और NASA दोनों के सहयोग से ये निसार मिशन जो है स्टार्ट किया है। इसकी सहायता से जो है पृथ्वी पर जो भी प्राकृतिक गतिविधियाँ होंगी उन पर नज़र रखी जाएगी। ये एक प्रकार का सेटेलाइट है जो NASA और ISRO के सहयोग से विकसित किया गया है, जो कि भूकंप, भूस्खलन या ज्वालामुखी विस्फोट, जो भी प्राकृतिक सूक्ष्म हलचल होंगी उनके बारे में ये तुरंत जो है जानकारी उपलब्ध कराएगा। प्रश्न संख्या नौ है, भारत के किस राज्य में ramsar स्थल की संख्या सर्वाधिक पाई जाती है? तो भारत में जो है ramsar स्थल की सर्वाधिक संख्या तमिलनाडु में चौदह है और uttar pradesh दूसरे स्थान पर जहां पर इनकी संख्या दस है। तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है क्योंकि अब हमारे यहाँ पचहत्तर ramsar स्थल हो गए हैं, कुल जो हैं सेवेंटी फाइव पचहत्तर ramsar भारत में हो गए हैं, इसलिए बहुत ही चर्चा में हो गया ये प्रश्न है। प्रश्न संख्या दस जिसे कि ट्रिपल स्टार दिया गया है, वर्ष 2022 तक स्वच्छ भारत मिशन के तहत कितने शौचालयों का निर्माण पूरा किया गया है? तो ये 2022 तक जो है स्वच्छ भारत मिशन के तहत 11.7 करोड़ शौचालयों का निर्माण कर लिया गया है। तो ये रहे 10 महत्वपूर्ण प्रश्न जो uttar pradesh के सभी एग्जामों में पूछे जाने की संभावना है। तो इस प्रकार के जो प्रश्न होते हैं इनको बार-बार पढ़िए, जिससे कि ये परीक्षा के समय आपके दिमाग में बने रहें। बार-बार पढ़ने से वो चीज़ें लंबे समय तक याद रहती हैं। तो ये 10 महत्वपूर्ण प्रश्न आपको कैसे लगे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं, तथा अगर ये वीडियो अच्छा लगता है तो हमारे channel PRAMOD KUMAR only for study vision को लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। पूरा वीडियो देखने के लिए सभी को बहुत-बहुत धन्यवाद।